डियर स्टूडेंट, आज के सेशन में हम लोग अध्ययन करेंगे Non-cooperation movement, असहयोग आंदोलन। तो वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, स्टेप बाय स्टेप अध्ययन करेंगे। सबसे पहले हम लोग अध्ययन करेंगे इसका अर्थ, मीनिंग। जैसा कि आप जानते हैं, असहयोग आंदोलन एक ऐसा आंदोलन महात्मा गांधी ने चलाया था जिसमें अंग्रेजों के खिलाफ उन्होंने सहयोग न करने का निर्णय लिया। प्रारंभिक अवस्था में गांधी जी अंग्रेजों के सहयोगी थे, यानी अंग्रेजों के प्रशासनिक व्यवस्था, न्यायिक व्यवस्था और कानून व्यवस्था में पूरा विश्वास करते थे। लेकिन बाद में आगे चल कर के कुछ ऐसी घटनाएं घटित होती हैं कॉलोनिकल पीरियड में, यानी औपनिवेशिक काल में, और ऐसे परिस्थितियों के कारण गांधी जी सहयोगी से असहयोगी बन गए और उन्होंने असहयोग आंदोलन चलाया, यानी किसी भी तरीके से ब्रिटिश सरकार का सहयोग नहीं करना है, हर व्यवस्था में असहयोग करना है। और इस तरह से असहयोगात्मक तरीके से उन्होंने इस आंदोलन को आगे बढ़ाया। तो कहने का मतलब है कि गांधी जी ने पहले सहयोगी थे प्रारंभिक अवस्था में, बाद में असहयोगी बन गए, यानी उन्होंने सहयोग न करने का निर्णय लिया। किसी भी प्रशासनिक व्यवस्था, न्यायिक व्यवस्था या किसी भी व्यवस्था में अंग्रेजों का सहयोग नहीं करना है। इस निर्णय से आगे बढ़ते हुए उन्होंने डिसीजन लिया कि अब हम आज के बाद सहयोग नहीं करेंगे और असहयोग आंदोलन चलाने का उन्होंने निर्णय लिया। तो इस तरह से असहयोग आंदोलन था। अगले स्टेप में अध्ययन करेंगे गांधी जी ने असहयोग आंदोलन क्यों चलाया, उसके कौन-कौन से कारण थे, उन कारणों पे हम लोग विश्लेषण करेंगे। तो स्टेप बाय स्टेप एक एक हेडिंग का एनालिसिस करेंगे। चलिए फर्स्ट स्टेप में तैयार, अध्ययन करते हैं प्रथम विश्व युद्ध, यानी प्रथम विश्व युद्ध असहयोग आंदोलन का कारण बना। कैसे बना, पहले स्टेप में अध्ययन करते हैं। प्रथम विश्व युद्ध जो 1914 से 1918 के मध्य हुआ था, इस युद्ध के समय में बहुत सारी समस्याएं उत्पन्न हुई, जैसे महंगाई, जैसे क्योंकि आर्थिक स्थिति दयनीय हो गई थी पूरे विश्व में, आर्थिक मंदी का दौर चला प्रथम विश्व युद्ध के पश्चात, और आर्थिक मंदी के कारण भारत में भी इसका असर पड़ा, महंगाई बढ़ी और महंगाई बढ़ने के कारण नागरिकों पे, किसानों पे, विविध लोगों पे टैक्स बढ़ाए गए और टैक्स बढ़ने के कारण लोगों में आक्रोश बढ़ा। तो ये भी एक फैक्टर है महंगाई। दूसरा है ब्रिटिश काल में प्रथम विश्व युद्ध के समय में हर देशों में स्वतंत्रता की ओर लोग आगे बढ़ रहे थे और इससे भी राष्ट्रवाद की भावना पनपी, यानी राष्ट्रवाद के विकास के कारण भी भारत में राष्ट्रवाद का विकास हुआ। अन्य देशों के साथ साथ भारत में भी राष्ट्रवाद विकसित होने लगा और ये भी एक कारण था असहयोग आंदोलन चलाने के पीछे का, यानी गांधी जी के लिए अनुकूल परिस्थितियां मिली, देश में राष्ट्रवाद का विकास हो रहा था, जो है गांधी जी ने असहयोग आंदोलन चलाया। सैनिकों की छटनी, जैसा कि आप जानते हैं प्रथम युद्ध प्रथम विश्व युद्ध के समय सैनिकों की आवश्यकता थी और सैनिकों की आवश्यकता के कारण उनकी खूब भर्ती की गई, लेकिन युद्ध के पश्चात जब उनकी आवश्यकता खत्म हो गई तो सैनिकों को निकाला गया सेना से, और सैनिकों के निकाले जाने के कारण बड़ी संख्या में बेरोजगारी बढ़ी। तो ये भी एक महत्वपूर्ण फैक्टर था।
अगले स्टेप में दूसरी हेडिंग अध्ययन करते हैं, रौलट एक्ट। अंग्रेजों ने यानी ब्रिटिश काल में एक कानून बनाया गया था और कानून के पीछे का उद्देश्य ऐसे क्रांतिकारियों को नियंत्रित करना था जो उग्र थे, यानी जो, जिनकी नीतियां बहुत सरल थी और बहुत सहयोगात्मक थी, उनके खिलाफ अंग्रेजों को कोई दिक्कत नहीं थी। लेकिन ऐसे क्रांतिकारी जो हथियारों में विश्वास रखते थे, बहुत ज़्यादा अग्रेसिव थे, ऐसे लोगों को कंट्रोल करने के लिए अंग्रेजों ने एक कानून बनाया जिसका नाम था रौलट एक्ट। रौलट एक्ट कानून के तहत किसी भी क्रांतिकारी को केवल संदेह के आधार पर गिरफ्तार करके और बिना मुकदमा दर्ज किए एक निश्चित, कोई निश्चित समय नहीं होता था, अनिश्चित समय तक के लिए उन्हें नज़रबंद कर दिया जाता था या फिर किसी गोपनीय स्थान पर रख दिया जाता था। तो एक गलत कानून था कि यानी केवल संदेह के आधार पर किसी व्यक्ति को गिरफ्तार करना और उसे बिना मुकदमा चलाए कहीं गोपनीय स्थान पर रख देना या बंद कर देना जेलों में, एक गलत था। ऐसे कानून का गांधी जी ने विरोध किया क्योंकि सीधे सीधे हमारी राष्ट्रीयता की भावना को समाप्त करना था, क्रांतिकारियों को उनको जड़ से खत्म करना था जिससे वे आज़ादी के लिए न लड़ सकें, और इसीलिए अंग्रेजों ने कानून बनाया था जिसका नाम दिया गया काला कानून। तो रौलट एक्ट उन्नीस सौ उन्नीस में जो पास हुआ था, इस कानून के माध्यम से युवा क्रांतिकारियों को, जो ऐसे क्रांतिकारी जो बहुत ज़्यादा अग्रेसिव थे, उग्र थे, उनको नियंत्रित करना था। नेक्स्ट है सरकार का कठोर दमन चक्र। रौलट एक्ट के विरोध में पूरे भारत में विरोध चल रहा था। लोगों को विरोध को खत्म करने के लिए यानी उनके पूरे आंदोलन को जड़ से समाप्त करने के लिए अंग्रेजों ने कठोरता से दमन चक्र चलाया, यानी उनका कठोरता से दमन किया जिससे किसी भी तरीके से आंदोलन ना होने पाए। कहीं लाठीचार्ज किए गए, कहीं लोगों पे ज़्यादा जो उग्र थे जिनके खिलाफ ज़्यादा मुकदमे थे उन्हें फांसी तक चढ़ा दिया गया और इस तरह से पूरे आंदोलन का दमन किया गया। तो कठोरता से जो आंदोलन को कुचला गया, ये भी एक महत्वपूर्ण कारण बना गांधी जी के असहयोग आंदोलन चलाने के लिए। कारण है ब्रिटिश कालीन युद्धकालीन, यानी ब्रिटिश काल में युद्धकालीन वायदों की अनदेखी करना या अवहेलना करना। अंग्रेजों ने ब्रिटिश काल में बहुत सारे वायदे किए थे और प्रथम विश्व युद्ध के समय विशेष रूप से कि इसके पश्चात हम भारत को आज़ाद कर देंगे, लेकिन अंग्रेजों ने अपने वादा खिलाफी किया, अपने वादे से मुकर गए और इसके परिणाम स्वरूप भी गांधी जी ने असहयोग आंदोलन चलाया। तो ये भी महत्वपूर्ण असहयोग आंदोलन का कारण बना। अगले स्टेप में अध्ययन करते हैं जलियांवाला बाग hatyakand। जैसा कि आप जानते हैं अमृतसर में जलियांवाला बाग है, पंजाब के अंतर्गत आता है और इस तरह से जलियांवाला बाग hatyakand इतिहास में बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि ये एक ऐसी घटना घटित हुई थी, बहुत दुखद घटना घटित हुई थी और इस घटना के कारण इतिहास में हमेशा शहीदों को याद किया जाएगा। रौलट एक्ट के विरोध में जलियांवाला बाग में एक सभा आयोजित की गई थी और इस सभा का उद्देश्य रौलट एक्ट का विरोध करना और क्रांतिकारी जो गिरफ्तार हुए थे उनको बाहर निकालना था। इसके विरोध में जलियांवाला बाग में एक सभा आयोजित की गई थी। सभा आयोजित करने के पूर्व ही पूरे क्षेत्र में कर्फ्यू लागू था और ऐसे में सैन्य कानून लागू होने के कारण कहीं पे भी चार लोगों को इकट्ठा होकर के बात करने तक की मनाही थी, लेकिन इसके बावजूद वहाँ पे लोगों ने सभाएं की। और एक घटना और घटी, जिस दिन सभा आयोजित की गई थी तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को, उसी दिन वहाँ पे बैसाखी का मेला था। बहुत सारे बच्चे, महिलाएं, बुजुर्ग मेला देखने के लिए आए थे और वो केवल उत्सुकता बस वहाँ पे चले गए थे कि यहाँ पे हो क्या रहा है, भीड़ क्यों इकट्ठी हुई है। और इस तरह से भीड़ और ज़्यादा बढ़ गई और जनरल डायर चूंकि जानता था कि यहाँ पे भीड़ इकट्ठी होने वाली है, उसको पूर्ववत सूचना प्राप्त हुई थी और ऐसी स्थितियों में उसने चारों तरफ से उस बाग को घेर करके और एक द्वार जो बड़ा द्वार था वहाँ से सैनिकों को गोलियां चलाने का आदेश दिया। बहुत सारे सैनिक मारे गए और इस घटना के परिणाम स्वरूप गांधी जी बहुत ज़्यादा दुखी हुए। जलियांवाला बाग hatyakand एक महत्वपूर्ण असहयोग आंदोलन चलाने के पीछे का महत्वपूर्ण कारण था। अगला कारण है खिलाफत आंदोलन। बहुत ही सरल तरीके से आपको बताएंगे, ये टॉपिक समझ में नहीं आता खिलाफत आंदोलन क्या है। जैसा कि आप जानते हैं, जिस समय भारत में अंग्रेजों का शासन था उसी समय विश्व के अन्य क्षेत्रों में भी युद्ध चल रहा था, कहीं और भी अनुपनिवेशिक शासन था अंग्रेजों का। और इसी क्रम में इंग्लैंड और तुर्की से युद्ध चल रहा था। तुर्की का जो शासक था सुल्तान यानी खलीफा जिसे कहा जाता था, खलीफा का मतलब होता है पूरे विश्व के मुसलमानों का धर्मगुरु, यानी खलीफा जो है पूरे विश्व के मुसलमानों का धर्मगुरु था। और अंग्रेजों से यानी इंग्लैंड से और तुर्की से युद्ध चल रहा था, जो कि पद, तुर्की का शासक था खलीफा। ऐसे में अंग्रेजों ने भारतीय मुसलमानों से समर्थन मांगा कि क्यों ना आप वहाँ चल कर के युद्ध लड़ें खलीफा के खिलाफ और युद्ध के पश्चात हम भारत को आज़ाद कर देंगे। एक झूठे लुभावने वादे किए गए थे भारतीय मुसलमानों से। मुसलमानों के समूह की एक धर्म संकट था कि अगर युद्ध लड़ते हैं तो अपने गुरु के खिलाफ लड़ेंगे, क्योंकि जो खलीफा था टर्की का या तुर्की का, वो पूरे विश्व के मुसलमानों का धर्मगुरु था। अगर नहीं लड़ते हैं तो हम वादा खिलाफी यानी ये प्रकार से हम देशद्रोही कहलाएंगे, क्योंकि हम अपने देश को बचाने के लिए, आज़ादी के लिए युद्ध नहीं लड़ रहे हैं। ऐसे उनके सामने एक प्रकार से धर्म संकट था, लेकिन उन्होंने डिसीजन लिया कि हम तुर्की के खिलाफ युद्ध लड़ेंगे। युद्ध के पश्चात अंग्रेजों ने अपनी बात से मुकर गए, जैसा उनका हमेशा की आदत बनी रहती थी झूठ बोलने की या झूठे वायदे तोड़ने की। और ऐसे परिस्थितियों में उन्होंने क्या निर्णय लिया कि मेरे साथ धोखा हुआ है, युद्ध के पश्चात मेरे वायदे को यानी अंग्रेजों ने जो वायदा किया था उसे पूरा नहीं किया गया। ऐसे में भारत में मुसलमानों ने आंदोलन चलाया और जिसके लीडर थे शौकत अली। ऐसे समय गांधी जी को भी लगा कि मुस्लिमों का समर्थन करना चाहिए और गांधी जी ने मुसलमानों का सहयोग किया। और ऐसे में हिंदुओं से भी अपील की कोई भी यहाँ पे लोगों के कंधा से कंधा मिला करके मुसलमानों का साथ दें। और इस तरह से इस आंदोलन का नाम दिया गया खिलाफत आंदोलन। चूंकि खिलाफत एक शब्द है जो जिसका अर्थ है उत्तराधिकार। एक प्रकार से मोहम्मद साहब के उत्तराधिकारी माने जाते थे, खलीफा का पद ऐसा था और इस तरह से उत्तराधिकार के रूप में जाने जाने के कारण इस पद को और इस पद को बचाने के लिए नाम दिया गया खिलाफत। तो खिलाफत आंदोलन एक चलाया गया था और इस आंदोलन का गांधी जी ने समर्थन किया। अगले स्टेप में चलेंगे हंटर कमीशन। जैसा कि आप जानते हैं जलियांवाला बाग hatyakand की जांच करने के लिए, जो कि भारत में बहुत ज़्यादा जनता आक्रोशित हो गई थी, तो ऐसे में ब्रिटिश सरकार ने आश्वासन दिया कि हम इसकी जांच कराएंगे और जांच कराने के लिए उन्होंने एक आयोग का गठन किया, एक कमेटी का गठन किया और इस कमेटी का नाम था हंटर कमेटी। क्योंकि इसके अध्यक्ष सर जॉन हंटर थे इसलिए इसका नाम हंटर कमेटी रखा गया, हंटर कमीशन रखा गया, हंटर आयोग रखा गया। और इस आयोग का उद्देश्य था जलियांवाला बाग hatyakand की जांच करना। क्या इसमें जनरल डायर ने जो कार्य किया क्या सही था क्या गलत था। जांच कमेटी ने एक रिपोर्ट प्रस्तुत की जिसमें जनरल डायर को कर्तव्यनिष्ठ बताया गया, यानी इस तरह से उन्होंने इस तरह से साक्ष्य रखा कि जनरल डायर लास्ट में बरी हो जाता है। गांधी जी इस घटना से बहुत ज़्यादा दुखी होते हैं और इसके खिलाफ उन्होंने संपूर्ण कारणों के एक साथ करके उन्होंने असहयोग आंदोलन चलाया। तो डियर स्टूडेंट, आज के सेशन में आपने अध्ययन किया असहयोग आंदोलन का अर्थ क्या है, असहयोग आंदोलन के कौन-कौन से कारण थे, स्टेप बाय आज के वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में फिर से किसी नए फैक्ट के साथ प्रस्तुत होंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।